Brand Protection Services Private Limited को एक बार फिर बड़ी सफलता हाथ लगी है सिल्ले गुरी के भक्ती नगर थाना छेत रस्तेत सिल्ले गुरी बिल्डर्स स्टोर्स में Brand Protection Services Private Limited की टीम ने छापे मारी की है जहां से जंदल इंडिया Private Limited Company जैसे बरे ब्रैंड के नाम से बनाए जा रहे नकली तीन शेट समेथ फिनिस्ट और अन्फिनिस्ट प्रोडक्ट को पाया गया है बरामत किये गए नकली तीन शेट समेथ फिनिस्ट और अन्फिनिस्ट प्रोडक्ट की की मर्द लाखों में बताई जा रही है ब्रैंड प्रोटेक्शन सर्विसेज प्राइवेट लिमिटेड की टीम और भक्ती नगर ठाने की पुलस के सहयोग से सिल्ली गुडी बिल्डर्स स्टोर पर सहयोग तुरूप से इस ठापे मारी को अन्जाम दिया गया है जिहां आपको बता दे कि ब्रैंड प्रोटेक्शन सर्विसेज प्राइवेट लिमिटेड की मैनेजिंग डिरिक्टर सयद मुस्तुपा हुसेन ने बताया है कि टीम को पिछले कई दिनों से सिल्ली गुडी बिल्डर्स स्टोर्स में जिंदल इंडिया प्राइवेट लिमिटेड जैसी बड़ी कमपनी के नकली तीन शेड बनाने की सूचना मल रही थी तीम को पता चला था कि जंदल इंडिया प्राइवेट लिमिटेट कमपनी के नकली तीन श्रेट बना कर उसे पूरे सिल्ली गुडी सहर में बेचा जा रहा है और मोटा पैसा कमाया जा रहा है जुसके बाद ब्रैंड प्रोटेक्शन की टीम ने मिली सूचना के आधार पर उक प्रोटेक्शन सर्विसेज प्राइवेट लिमिटेट की टीम ने सिल्ली में सिल्ली गुरी में सिल्ली गुरी बिल्डर स्टोर्स में छापा मारा है जहां से एक वैक्ति को पुलिस ने गरफतार भी किया है जिससे फिलाल पुलिस थाने लाकर पूस्ताच जारी है सेयद मु गिरहों में शामिल और नकल्चियों को टटूलने में लगी हुई है आपको बता दे कि मौके से बरामत जंदल इंडिया प्राइवेट लिमिटेड कमपनी के नकली तीन श्रेट समीट स्पनिस्ट और अन्पनिस्ट प्रोडक्ट की कीमत लाखों में भी बताई गई है जिसे भ दिख रहे होंगे कि कितने बड़े पैमाने पर यहां पर तीन श्रेट बना रहे थे और बना कर बेचा जा रहा था कितने बड़ी मैनुफाक्ट्रिंग यहां से की जा रही थी कितना मसीनरी यहां पर आपको दिख रहा होगा कि कितने ज्यादा बड़े पैमाने पर मशीन ल